Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं Macaroni. बहुत ही Tasty Macaroni बनाकर तैयार करने वाले हैं और बच्चों को जब भी भूख सताए तो फटाफट झटपट से उन्हें इस तरह से Macaroni बनाकर दे दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी उन्हें। और इन्हें इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए देखते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक पैन में पानी बॉयल करने के लिए रख दिया है और पानी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब डाल देंगे इसमें हम दो कप के करीब Macaroni. साथ में ही मैं इसके ऐड करूंगी एक चम्मच के करीब ऑयल और थोड़ा सा मैं डालूंगी इसमें नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कह लीजिए, और इससे इसका फ्लेवर बढ़िया हो जाएगा। और ये हमारी बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं क्योंकि हमने इसमें ऑयल डाल दिया है। मिक्स करेंगे इसे एक बार अच्छी तरह से और इसमें आने देंगे बॉयल। तो फ्रेंड्स, जैसे ही इसमें बॉयल आएगा, ये देखिए बॉयल आ चुका है। अब मैं इस, इसे रख दूंगी साइड पर दो मिनट के लिए कवर करके और ये अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाएगी और इसे कर लेंगे हम स्ट्रेनर से स्ट्रेन। तो ये देखिए बॉयल इसमें अच्छी तरह से आ गया और मैं इसे अब कर दूंगी साइड पर। और अब हम लगाएंगे इसको तड़का। तो तड़के के लिए मैंने कढ़ाई रख दी है और दो बड़े चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है और वन फोर टीस्पून के करीब मैंने इसमें डाल दिया है जीरा। जैसे ही जीरा हल्का सा ब्राउन होगा हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ लहसुन यानी कि गार्लिक, जिससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। साथ में ही मैं डाल दूंगी इसके कटा हुआ अदरक यानी कि जिंजर। चॉप किया हुआ लहसुन अदरक जो होता है वो बहुत ही बढ़िया टेस्ट लेकर आता है Macaroni में। आप वैसे इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी प्याज और प्याज को भी मिक्स कर देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से भून लेते हैं जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। ये देखिए हल्का हल्का कलर चेंज हो गया। तो एक मैंने हरी मिर्च कट करके इसमें डाल दी है। ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, बच्चे नहीं पसंद करते तो आप इसे मत डालिए, स्किप कीजिए। वैसे तो आजकल बच्चे चटपटा खाना पसंद करते हैं। तो देखिए प्याज हमारे अच्छी तरह से भुन चुके हैं और अब मैं डाल दूंगी इसमें कटे हुए टमाटर। तो मैंने ये दो टमाटर लिए हैं जिसे मैंने चॉप कर लिया है और करेंगे अच्छी तरह से इसे भी मिक्स।
फ्रेंड्स, बहुत ही इजी रेसिपी है ये और बच्चों को ये बहुत पसंद आती है और झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। अब मैं डालूँगी इसमें स्वाद के अनुसार नमक, क्योंकि नमक हमें ध्यान से डालना है क्योंकि हमने Macaroni को उबालते समय भी डाला है। और ये मैं डाल रही हूँ इसमें ऑरिगेनो, जिससे इसमें फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। साथ में आधा चम्मच के क्रीम मैं ले रही हूँ चिली फ्लेक्स। मैं रेड चिली पाउडर इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी ऐड की है और चिली फ्लेक्स मैंने इसमें डाल दी है। और अच्छी तरह से इसको फ्राई करते हैं, भून लेते हैं। ये देखिए टमाटर हमारे अच्छी तरह से भून चुके हैं। थोड़ा सा मैं इसे और पका लूँगी। टमाटर हमारे लगभग तैयार हो चुके हैं, मसाला बहुत ही अच्छी तरह से बन चुका है। और अब मैं डालूँगी इसमें तीन चम्मच के करीब टमाटो केचप। इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है इससे, टमाटो केचप डालने से, और बच्चे भी इसे बहुत लाइक करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया पत्ता। मसाला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है और इस स्टेज पर हम डालेंगे इसमें बॉईल की हुई Macaroni. ये देखिए कितनी खिली खिली हमारी Macaroni तैयार हुई है और मैंने इसे ज़्यादा देर नहीं पकाया। बॉयल आने के बाद मैंने इसे दो मिनट के लिए कवर करके रख दिया, जिससे हमारी जो Macaroni है वो बहुत ही बढ़िया तैयार हो गई है। और फिर मैंने उसे छान लिया पानी में से। तो ये देखिए अच्छी तरह से इसे मसाले में मिक्स करेंगे ताकि सभी फ्लेवर्स जो है Macaroni में अच्छी तरह से आ जाएं। बस एक मिनट में इसे और अच्छी तरह से पकाऊंगी। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। ये देखिए हमारी Macaroni बिल्कुल तैयार हो चुकी है। एक मिनट मैंने इसे अच्छी तरह से पका लिया है और अब मैं डालूंगी इसे प्लेट में। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है Macaroni का और खाने में भी बहुत टेस्टी बनी है। इस तरह से आप बच्चों को बना के दीजिए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है आपके लिए Macaroni, बिल्कुल simple तरीके से तैयार की हुई। और फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।